आजादी के अमरित महुत्सव का लक्ष, स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ी वीरता की अंसुनी कहानिया और अंसुने वीर नायकों की कथा को उजागर करना और उनके आदर्शों को अपने जीवन में आत्मसात करना है ये शौर्य गाथा देश में सद्यों से घुले मिले, कई जन्जातियों में से प्रमुक भील जन्जाती और उनके बीच स्वराज का बीज बोने वाले और उन्हें नई पहचान दिलाने वाले महनायक गोविंद गुरू की है ये कहानी मानगढ की पहाडी पर हुए उस नरसंहार की है जिसमें हजारों निर्दोष भील आविवासियों ने भारत माता के लिए अपने प्राण नियोच्छावर किये थे गुजरात की सीमा में मानगढ पहाडी पर स्मृती वन बना है जिसका उदगाटन ततकालीन मुख्य मंत्री और वर्तमान प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था आज भूमी पर गोविन गुरुने प्रेणा की निशत्वर समार्चुरावर तरिके इक्तान करवार भगतनों समूः गोविन गुरु का जन्म 20 दिसंबर 1858 को राजस्थान के डुंगरपूर के बंसिया गाउं में हुआ था उनके नेत्रित्व में भीलों का भगत आदोलन शुरू हुआ था जब गोविन्द गुरु के वल 20 वर्ष के थे उसी समय उन्होंने स्वामी दयानंद सरस्वती के आदर्शों से प्रेणा ली और 1883 में संप सभा की स्थापना की और इसका आयोजन और प्रसार करना शुरू किया संप सभा का उदेश भीलों को अंग्रेजों से निडर होकर लड़ने के लिए जागरित करना गाउं गाउं में शिक्षा के लिए पाठशाला का निर्मान करना बच्चों में संस्कृती की समझ को प्रोथ साहित करना बड़ों को सनातन धर्म के अनुसरण की प्रेणना देना सिर्फ स्वदेशी वस्तु के उप्योग पर जोर देना और शराब और मास के सेवन को बंद करना था महात्मा गांधी द्वारा स्वतंत्रता की लड़ाई में संप सभा के आदर्शों से भी प्रेणा ली गई गोविंद गुरू ने भीलों की बीच सामाजिक सुधारों की अलग तो जलाई ही साथ ही स्वराज की बीच भी उनके अंदर पोए इस बीच अंग्रेजों को ये खबर लगी कि गोविंद गुरू अपने अनुयाईयों के साथ भारी संख्या में एक सभा में एकत्रित होने वाले हैं और इस सभा में भील ब्रिटिश अधिकारियों के खिलाफ आंदोलन भी कर सकते हैं तारीख सत्रा नवंबर और साल 1913 उस दिन माग्रिशीर्ष पूर्णमा थी मानगढ़ पहाडी पर वाशक मेला आयोजत किया जाना था भील बड़ी संख्या में मानगढ़ और अन्य जगाओं पर एकत्था होने लगे थे उस बढ़ती भील ने ब्रिटिश हुकूमत की रातों की नी दोड़ा दी पुलीस ने कर्नल शटर के नित्रित्व में निर्दोश भीलों को घेर कर उन पर गोलियों की बारिश शुरू कर दी ये भ्याव है त्रास्ती दो खंटे तक चली और पंध्रा सो से अधिक भीलों के लहू से ये पहाडी रंग गई गोविंद गुरू को गिरिफतार कर लिया गया उन्हें फांसी की सजा हुई जिसे बाद में आजीवन कारावास में बदल दिया गया गोविंद गुरु जी ने जेल से रहा होने के बाद अपना शेश जीवन भील सेवा सदन के माध्यम से लोगों की सेवा में लगा दिया उन्होंने भुरेठिया और गीतों के माध्यम से भीलों को जागरो किया जब पूरा भारत अंग्रेजों के खिलाफ छिड़ी लडाई में अपने अपने तरीके से योगदान दे रहा था उस समय गोविंद गुरू अज्ञानता और अशिक्षा के जाल में फसे आदिवासियों को जगा रहे थे और जला रहे थे उनके अंदर देश्न भक्ति की मशाल ऐसे वीर को शत शत नमन